नमस्कार स्टूडेंट, अब से पहले हमने पोलराइजेशन का डिस्कस किया था, उसके बारे में हम उससे ज़्यादा अब डिस्कस नहीं करेंगे। अब जो हम हैं नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं और उस नए टॉपिक में जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो स्टार्ट करने वाले हैं optical fibre. जो optical fibre होती है उसकी सिंपल सी स्ट्रक्चर अगर आपने रिमेंबर रखनी हो तो बहुत ही ज़्यादा मतलब सिंपल है। घरों में जो टीवी केबल ये आपने देखी होगी, एक होती है सिंपल वायर, जिस वायर से हम करंट को फ्लो करवाते हैं, जस्ट उसमें एक साइड हम सप्लाई देते हैं, दूसरे एंड से हम सप्लाई को रिसीव करते हैं, वो आपके पास होती है सिंपल वाली वायर। बट जब हमारे पास ऑडियो सिग्नल और वीडियो सिग्नल की बात आती है तो उस कंडीशन में हमारे पास एक ही चीज़ रिमेंबर आती है कि केबल वायर, या जो सीसीटीवी में वायर लगी होती हैं उससे हम विजुअल भी करते हैं और लिसन भी कर सकते हैं किसी की वॉइस को। सेम काम जो डीटीएच के थ्रू जो हमारे एंटीना से हमारे टीवी रिसीवर तक जो केबल आती है वो वाली केबल, या फिर जो डायरेक्ट सिटी केबल या उनकी केबल होती हैं जो सिग्नल को प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि हमारे कलर टीवी में चैनल सारे चलने स्टार्ट होते हैं, वो वायर, उसी वायर का एडवांस्ड वर्जन जो है that is the optical fibre. जो optical fibre होती है एक्चुअल में वो कोई वायर नहीं होती, वो जस्ट एक आपके पास ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है और उसकी जो स्ट्रक्चर है, इनका मैं टीवी केबल या सिंपल वायर का जो डिस्कस कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि जो केबल की वायर की स्ट्रक्चर है और जो आपके पास optical fibre की स्ट्रक्चर है लगभग लगभग वो सेम स्ट्रक्चर है। सिर्फ और सिर्फ डिफरेंस क्या है, सिग्नल को जो मीडियम ट्रांसफर करता है, मेन जो डिफरेंस है वो आपके पास उस चीज का है। तो उसी का हम इस यूनिट में डिस्कस करेंगे optical fibre का जो मेन मेन चीज़ें हैं जो हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, इसके इंट्रोडक्शन के बारे में डिस्कस करेंगे, optical fibre होती क्या है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, उसकी स्ट्रक्चर क्या होती है, पर किस प्रिंसिपल पे वो काम करती है, optical fibre simple cable से बेनिफिशरी वो क्यों है, उसकी एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस क्या है, एप्लीकेशन क्या क्या है, और नाउ हम कंक्लूजन का वहां पर डिस्कस करेंगे।
What is a optical fibre? An optical fibre is a hair thin cylindrical fibre of glass और एनी ट्रांसपेरेंट डाइलेक्ट्रिक मीडियम। ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि बेसिकली ये क्या काम करते हैं, ट्रांसफर के लिए हमारे पास एक मीडियम होता है। जब हम किसी भी सिग्नल को वन प्लेस से दूसरे प्लेस पे अगर हम ट्रांसफर करते हैं तो जो हमें मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है वो मीडियम प्रोवाइड करता है कौन? Optical fibre. बना, बनी हुई कैसे होती है? सिलेंड्रिकल होती है, ग्लास से भी बनाई जा सकती है, किसी ट्रांसपेरेंट डाइलेक्ट्रिक मीडियम से भी बनाई जा सकती है, इसको हम प्लास्टिक से भी बना सकते हैं और ये फोल्डेबल भी होती है, इसको हम फोल्ड कर सकते हैं। The fibre which are used for optical communication are wave guide made up of transparent dielectric. It is a, its function is to guide. इसका मेन जो फंक्शन होता है ये क्या काम करते हैं? Guide. Its function is to guide visible and infrared light over a long distance. इसका काम ही ये होता है कि ये गाइड करती है किसको? विजिबल लाइट को भी गाइड कर सकती है और इंफ्रारेड लाइट को भी गाइड कर सकती है वेरी लॉन्ग डिस्टेंस पर। इस टाइप का आपने कभी कलरफुल जो इमेजेस हैं आपने विजिबल की होंगी इस फॉर्मेशन से, या मार्केट में जो टॉय या गिफ्ट शॉप होते हैं उन पे भी आपने एक ऐसा ट्री देखा होगा जिसमें को हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं और ऊपर से जो लाइट के जो डॉट्स आपको उसमें गिरते हुए विजिबल होते हैं। उसकी जितनी भी ब्रांचेज है हर ब्रांचेज से एक अलग टाइप का जो डॉट है नीचे जो है फॉल होता हुआ आपको विजिबल होता है। वो बेसिकली जो उसकी ब्रांचेज बनाई होती हैं वो optical fibre बेस्ड ही होती हैं। उसमें से नीचे से जो लाइट प्रोड्यूस होती है वही जो उस ट्रांसपेरेंट मीडियम से बाहर आपको एग्जिट होती हुई विजिबल होती है इस फॉर्मेशन से। स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर के बारे में मैंने अभी आपसे डिस्कस किया था कि स्ट्रक्चर जो बेसिकली इनकी होती है स्ट्रक्चर वो वैसी ही स्ट्रक्चर होती है जैसी आपके पास केबल की स्ट्रक्चर होती है। इसी स्ट्रक्चर में मैं पहले आपको केबल स्ट्रक्चर डिफाइन करके बताता हूं। जो केबल स्ट्रक्चर होती है, केबल स्ट्रक्चर में सबसे पहले यहां पर कॉपर वायर होता है। उस कॉपर वायर के ऊपर एक प्रोटेक्टिंग लेयर व्हाइट कलर की लगी होती है। नाउ उसके ऊपर फिर एक सिल्वर कलर का नेट लाइक स्ट्रक्चर वायर होती है। नाउ उसके ऊपर जो होता है एक और प्रोटेक्टिंग लेयर होती है जो ब्लैक कलर की होती है। जो केबल होती है उस केबल में जो मेन सिग्नल ट्रांसफर करता है वो ये सेंट्रल वायर करती है, जिसको मैंने बताया था that is the copper wire. उसके बाद ये इंसुलेटर की स्ट्रक्चर होती है इसके ऊपर। नाउ उसके बाद जो होती है नेट लाइक सिल्वर स्ट्रक्चर बनी होती है जो बेसिकली सिग्नल को रिफाइन करती है। अगर सिग्नल में डिस्टरबेंस आती है तो अगर हम उस वायर को और अच्छे से लगाते हैं तो उस कंडीशन में हमें जो टीवी में जो इमेजेस विजिबल होती हैं वो very refine very clear image हमें विजिबल होती है। और ऊपर उससे ऊपर जो होता है वो होती है आपके पास प्रोटेक्टिंग लेयर। जैसे मान लो कहीं भी स्ट्रीट में से इधर से उधर अगर हम ट्रांसफ़र करते हैं तो वो जो आउटसाइड सराउंडिंग या एनवायरनमेंट से इफेक्ट ना हो, लाइक जैसे एयर है, डस्ट पार्टिकल हैं या फिर वाटर मॉलिक्यूल हैं, उन सभी से वो इफेक्ट ना हो, इसलिए उसके ऊपर क्या लगा होता है, एक और लगी होती है, प्रोटेक्टिंग लेयर होती है जो जनरली ब्लैक कलर की होती है। ठीक है, वैसी ही हमारे पास जो स्ट्रक्चर होती है वो optical fibre की होती है, बट यहाँ पे इन सभी का जो नाम है वो स्पेशल नाम जनरली डिफाइन होते हैं। नाउ अब इसमें जो रिप्लेसमेंट है, जो हमने यहाँ पर आपको बताया था, क्या होगा, यहाँ पर एक कॉपर वायर होती है केबल के अंदर, बट optical fibre में यहाँ पे एक ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है जो ग्लास या प्लास्टिक से बनाया जाता है और उसका नाम होता है कोर। इस कोर के इनसाइड से कोई भी जो सिग्नल होता है वो सिग्नल ट्रांसफर करते हैं। नाउ अब इस कोर के ऊपर होता है एक पार्ट क्लैडिंग, क्योंकि ट्रांसपेरेंट मीडियम है, सिग्नल को ट्रांसफर करता है without any help of wire. तो इसका मतलब क्या है, जो सिग्नल जाता है वो ऑप्टिकल सिग्नल होता है। ऑप्टिकल सिग्नल जैसे आपके पास सिंपल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को बेसिकली ये क्या करता है, एक वे प्रोवाइड करता है, एक पाथ प्रोवाइड करता है कि किस एंड से किस एंड पर इन्होंने ट्रांसफर होना है। तो उसके लिए उससे ऊपर जो सिग्नल आउटसाइड में ना जाए, मतलब कोर से बाहर सिग्नल ना निकले, उस पर्पज के लिए इसमें लगा होता है क्लैडिंग। अब क्लैडिंग की सेफ्टी के लिए जनरली इसके ऊपर की होती है कोटिंग।
और इस कोटिंग को शेप करने के लिए फिर इसमें लगा होता है एक स्ट्रेंथ मेंबर और नाउ होती है आउटर जैकेट। ये इन तीनों का जो पर्पज है, इन तीनों का पर्पज जो मेन क्या है, वो पर्पज है कि इन दोनों को आउटर या सराउंडिंग से प्रोटेक्ट करना। और ये जो क्लैडिंग आपको विजिबल है, ये क्लैडिंग का जो मेन पर्पज है वो जो आपने सिग्नल ट्रांसफर किया है कोर के इनसाइड से, उस कोर के इनसाइड के सिग्नल में नॉइज को मिनिमम करने का जो काम करता है वो कौन काम करता है, वो काम करता है क्लैडिंग। क्योंकि जितना सिग्नल हमारा कोर से बाहर जाएगा उतनी ही डिस्टरबेंस हमें मिलेगी। और कोर से बाहर जाने का मतलब कि वो क्लैडिंग के इनसाइड में जा रहा है सिग्नल, और क्लैडिंग के इनसाइड में सिग्नल गया तो इसका मतलब क्या हुआ, अपने पास हमने जो सिग्नल ट्रांसफर किया है वो जितने भी डेसिमल या हर्ट्स में हमने वो सिग्नल ट्रांसफर किया उतना हमने आउटर हैंड पे सिग्नल जो है नहीं मिलेगा। ये basic सी स्ट्रक्चर होती है किसी भी optical fibre की। इसमें जो सबसे मेन पार्ट होता है वो पार्ट होता है ये कोर, और उसके बाद जो मेन पार्ट होता है जो सिग्नल के लिए ही काम करते हैं क्लैडिंग, और जो इन दोनों के लिए काम करते हैं वो कोटिंग, स्ट्रेंथ मेंबर और आउटर जैकेट होते हैं। समटाइम ये जो स्ट्रेंथ मेंबर नहीं भी यूज करते तो जस्ट कोटिंग के ऊपर आउटर जैकेट लगा देते हैं। Now core, core क्या होगी? Central tube of very thin size made up of optically transparent dielectric medium and carries light from transmitter to receiver. Transmitter to receiver का मतलब जहाँ से सिग्नल आपका निकला है और जहाँ पर सिग्नल आपका पहुंचेगा। The core diameter can vary about 5 micrometer to 100 micrometer. इसका मतलब क्या हुआ कि जनरली जो अपनी हेयर होता है उसी के साइज का जो है कोर होगा। Now cladding, जो कोर से अपर पार्ट है, outer optical material surrounding the core having reflecting index lower than core. जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो कोर से कम होता है। It helps to keep the light within the core throughout the phenomena of total internal reflection. अब इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है। उस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होने का पर्पज क्या है कि यहाँ पर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जो है बने। इसका अभी थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे हम।
नाउ उसके बाद बफर कोटिंग, जो बफर कोटिंग वो तीन जो पार्ट बताए थे, coating, strength material and outer jacket, उसको कॉमन नाम दे दिया है यहाँ पे buffer coating. Plastic coating that protect the fibre made up of silicon rubber. The typical diameter of fibre after coating is 250 to 300 micrometer. ठीक है, मतलब सीधा सा मतलब है कि जो optical fibre सिग्नल को ट्रांसफर करती है वो मैक्सिमम से मैक्सिमम जो मोटाई होगी सब कुछ को मिला के वो उसका डायमीटर कितना बनेगा, 250 से लेके 300 माइक्रोमीटर तक, जिसमें कोर भी आ गई, क्लैडिंग भी आ गई, कोटिंग भी आ गई, बफर, अ, भी आ गया और आपके पास जो है आउटर जैकेट भी आ गई। ठीक है, मतलब लगभग लगभग एक वायर जितनी, जो सिंपल जो वायर होती है घरों में कंडक्शन वायर जो होती है, उनके जितनी ही इसकी लगभग मोटाई होती है। नाउ जो इसमें सबसे मेन काम करता है वो मेन काम है इस कंसेप्ट का, that is total internal reflection. ये आपने लोअर क्लासेज में भी पढ़ा होगा, टोटल इंटरनल Reflection क्या होता है। सारा का सारा जो मेन फिनोमिना है, मेन वर्क है सिग्नल को ट्रांसफर करने का, वो सिग्नल को ट्रांसफर करने का जो काम करता है that is the total internal reflection. अब इसमें काम सारे वही हैं। Reflection, Reflection क्या होती है, किसी भी सरफेस से कोई भी ऑप्टिकल रे स्ट्राइक होती है जिसको हम इंसिडेंट रे बोलते हैं, और सेम मीडियम में अगर वो नॉर्मल से स्ट्राइक होकर जाती है that is the reflection. Internal का मतलब इनसाइड में ही, टोटल का मतलब जितनी रे आई थी उस रे में से कोई भी रिफ्लेक्टेड पार्ट नहीं होना चाहिए, मतलब पूरा का पूरा 100% अपना जो सिग्नल है या अपनी जो इंसिडेंट रे है वो क्या होनी चाहिए, रिफ्लेक्ट होनी चाहिए। मतलब जैसे ही नॉर्मल से स्ट्राइक हो और रिफ्लेक्ट होके वो सेम मीडियम में आ जाए। Now at some angle known as critical angle, जिसको हम थीटा सी भी बोलते हैं, light travelling from a higher refractive index medium to a lower refractive index medium will be refracted at 90 degree और रिफ्रैक्टेड अलोंग द इंटरफेरेंस। अभी पीछे मैंने बताया था कि जो आपके पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है कोर का ज़्यादा होता है, क्लैडिंग का कम होता है, क्योंकि ये स्नेल्स लॉ के बेस पे काम करते हैं, जिसका हम नेक्स्ट के एक दो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो ये क्या करते हैं कि वो जैसे ही नॉर्मल से स्ट्राइक होगी तो सेम मीडियम में वो वापस आए, ठीक है, और वो सेम मीडियम में आए उस सब के लिए एक एंगल डिफाइन होता है, जिस एंगल को हम बोलते हैं that is the critical angle.
If light hits the interface at any angle larger than this critical angle, मतलब जो क्रिटिकल एंगल हमने थीटा डिफाइन कर दिया, जिसमें क्या होगा कि जैसे उस स्ट्राइक हुई, स्ट्राइक होके वो सेम मीडियम में आपके पास वापिस आएगी। अगर उससे अलग है, अलग है larger than this critical angle, it will not pass through the second medium at all, मतलब सेकंड मीडियम को पास थ्रो नहीं करेगा। Instead all of it will be reflected back into the first medium. तो क्या आ जाएगा, फर्स्ट मीडियम में आ जाएगा। A process known as total internal reflection. तो हम क्या बोलेंगे इसको, टोटल इंटरनल Reflection बोलेंगे इस कंसेप्ट को। मतलब आ, आपके पास क्या है कि आपके पास जो है ये नॉर्मल है, लार्जर में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेने का मतलब क्या हुआ कि हमने एयर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, यहाँ पे मान लिया आपके पास एयर है और एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपके पास वन होता है। इधर आप ग्लास ले सकते हो, आप वाटर ले सकते हो, आप प्लास्टिक ले सकते हो, इन सभी का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो क्या होगा, एक से ऑलवेज जो है बड़ा होता है। ठीक है, ग्लास के केस में ये होगा वन पॉइंट फाइव के करीब होता है। और जैसे ही रे ऑफ लाइट इस पार्ट से एंटर करेगी, क्रिटिकल एंगल है, क्रिटिकल एंगल जो है वो हमने कितना दिखा है, ये आपके पास जो रेड वाली रे है आपके पास ये क्रिटिकल एंगल आपको शो किया गया है। तो इसका मतलब ये क्या होगा, क्रिटिकल एंगल है तो एट लीस्ट ये क्या होगी, उस पर्टिकुलर सरफेस पे जहाँ पे इंटरफेस बनता है किसका, कोर का क्लैडिंग का, उसमें क्या चली जाएगी, वो पैरेलल चली जाएगी। और इन केस इसके बिटवीन में है जो आपको क्या दिखा दिया है ब्लू कलर में, मतलब इस पर्टिकुलर एंगल को जनरली हम बोलते हैं एक्सेप्टेंस एंगल बोलते हैं, इसमें है तो आपके पास ये वापस इसी डायरेक्शन में आती है। ठीक है, इनसे ज़्यादा है तो ये बाहर चली जाएगी, और बाहर चली जाएगी तो इसका मतलब आपके पास नॉइज जो है यहाँ पर प्रोड्यूस होगा। इस एंगल के बारे में जो डिटेल स्टडी है वो हम न्यूमेरिकल अपर्चर और एक्सेप्टेंस एंगल वाले टॉपिक में डिस्कस करेंगे। आज के लिए सिर्फ आप इतना सा रिमेंबर यहाँ पे रखना है कि आपके पास जो क्रिटिकल एंगल है, क्रिटिकल एंगल पर at least one time total internal reflection होगा। ठीक है, उसके पास जो आपके पास जो है मैंने एक्सेप्टेंस एंगल वर्ड यूज किया है, तो उस एक्सेप्टेंस एंगल में जितने भी एंगल आपके पास आएँगे उन एंगल के इनसाइड में जो रे आएगी या उन एंगल पर जो रे फॉल होगी उन एंगल के बीच में वो सारे के सारे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्टेड होगी, वो सारे की सारी रेज।
ये वर्किंग प्रिंसिपल जो इसका है, इस फॉर्मेशन जो है लाइट मूव करती है। ये आपके पास ट्रांसमीटर है यहाँ पर और यहाँ पर आपके पास रिसीवर है। ये सारी की सारी आपके पास जो है वो क्या है, optical fibre है, ठीक है, जिसमें से एक एंड से आपको रे एंटर की है। नाउ यहाँ पे TIR हुआ, नाउ यहाँ पे TIR हुआ, नाउ यहाँ पर TIR हुआ, and then exit. When a ray of light travel from denser medium to a rarer medium such that the angle of incident is greater than the critical angle, then the ray reflect back into the same medium. This phenomena is known as TIR. In the optical fiber, the ray undergo repeat total number of reflection until it emerges out of the outer end of the fiber, if even if the fiber is bend. इसका मतलब क्या है कि फाइबर अगर आपने बेंड भी कर दी, उस भी कंडीशन में आपके पास क्या होगी, जो रे ऑफ लाइट है वो ट्रेवल होगी। आज के लिए स्टूडेंट हम इतना ही डिस्कस करेंगे। कल के लेक्चर में हम इनकी इसकी जो है क्लासिफिकेशन का डिस्कस करेंगे, क्लासिफिकेशन ऑफ optical fibre का हम डिस्कस करेंगे। Thank you.